जब भी कुछ अच्छा खाने का मन हो, खास करके चटपटा खाने का मन हो और काम में आलस आ रहा हो, तो आप इस तरह से paneer bhurji बनाकर देखिए। बनाने में सिर्फ पाँच मिनट लगते हैं, बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट आता है। कम समय में बढ़िया खाना बनाना हो तो आप इस तरह से paneer bhurji बना सकते हैं। तो रेसिपी अगर आपको पसंद आती है तो रेड बटन दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिएगा, जिससे आपको मेरी नोटिफिकेशन मिलेंगी सबसे पहले। तो चलिए रेसिपी देखते हैं। तो देखिए कढ़ाई में हमने दो चम्मच तेल डाला है, उसी के साथ हमने जीरा ऐड किया है आधा चम्मच, साथ ही ऐड करे हूँ प्याज। तो दो बड़े कटे हुए हमने प्याज इसमें ऐड किए हैं। प्याज हमें बारीक कट कर कर इसमें ऐड करना है, जिससे paneer bhurji का टेक्सचर बहुत ही अच्छा आता है। प्याज को हमें ज़्यादा कलर आने तक नहीं भूनना है, बस ये हल्का सा ट्रांसपेरेंट हो जाए तब तक ही भूनना है। उसी के साथ मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कुटा हुआ अदरक लहसुन, आठ से दस लहसुन की कलियाँ और आधा इंच का टुकड़ा मैंने अदरक का कूट लिया है। तीन हरी मिर्च को बारीक कट कर कर इसमें ऐड कर रही हूँ। इस तरह से भुर्जी बनाने के लिए हमें कोई भी मसाला वगैरह पीसने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, इसलिए ये फटाफट से बन जाती है और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। प्याज और अदरक लहसुन अच्छे से तेल छोड़ दे, उस समय हमें इसमें ऐड करना है एक चम्मच इतना बेसन। बेसन ऐड करने से क्या होता है, सब्जी में बहुत ही अच्छे से ग्रेवी निकल कर आती है, यानी paneer और जो ग्रेवी है वो अलग-अलग नहीं दिखाई पड़ती है, इसीलिए हम इसमें बेसन ऐड करते हैं। बेसन को भी अच्छे से चला लेना है। जब बेसन अच्छे से झाग छोड़े उस समय बेसन पक जाता है, तब तक हमें इसे पकाना है। साथ ही ऐड किया है लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच, आधा चम्मच ऐड किया है हल्दी पाउडर, एक चम्मच ऐड किया है धनिया पाउडर, आधी कटी हुई शिमला मिर्च को मैंने इसमें ऐड किया है। शिमला मिर्च अगर नहीं है तो स्किप कर सकते हैं। तो देखिए इसे चला लिया है और साथ ही मैं ऐड करे हूँ एक कटा हुआ टमाटर। तो इसे हमें अच्छे से चला लेना है और टमाटर और प्याज अच्छे से गल जाए इसलिए हम इसमें पानी ऐड करते हैं। और साथ ही मैंने नमक भी ऐड किया है जिससे टमाटर अच्छे से हो जाए। और उसी के साथ मैं इसमें पानी ऐड कर रही हूँ क्योंकि हमें हल्की सी ग्रेवी बनाना है। ग्रेवी बनाने के लिए टमाटर और प्याज को पकना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए इसे मिक्स कर लेते हैं और चार से पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर हम इसे ढककर कुक कर लेते हैं, जिससे ये सॉफ्ट हो जाती है और ग्रेवी के जैसा इसका टेक्सचर आ जाता है। तो देखिए अब हम इसे छोड़ देते हैं पाँच से छः मिनट के लिए कुक होने के लिए। तो इस तरह से हमें लीड रखकर ही इसे कुक करना है, जिससे ये जल्दी से सॉफ्ट हो जाती है। तो देखिए ग्रेवी हमारी बनकर रेडी है। इसे हमें क्या करना है, देखिए इस तरह से मैश कर लेना है। तो इस तरह से हम स्पैचुला से इसे अच्छे से मैश कर लेते हैं।
paneer के डिश में हल्की सी हमें एक स्मूथनेस चाहिए, इसीलिए हम इसमें ऐड करते हैं दही। तो दही ज़्यादा खट्टा ना हो, मलाईदार दही रहता है तो ज़्यादा बढ़िया रहता है। अगर नहीं, दही नहीं है तो आप इसमें दो चम्मच इतनी मलाई ऐड कर सकते हैं, चाहो तो आप इसमें दूध भी ऐड कर सकते हैं। तो देखिए इसे हमने चला लिया है। जब मसाला बढ़िया से हो जाए ना, उस समय हमें इसमें ऐड करना है मसाले। तो देखिए इसमें मैं ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच इतना पाव भाजी मसाला, जिससे बहुत ही चटपटा इसका स्वाद आता है। एक चौथाई चम्मच ऐड कर रही हूँ गरम मसाला और उसी के साथ मैं इसमें ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच इतनी कसूरी मेथी। तो देखिए जो हमने गरम मसाले इसमें ऐड किया है ना, पाव भाजी मसाला और गरम मसाला, इससे बहुत ही अच्छा चटपटा स्वाद आता है और paneer bhurji खाने में बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। तो देखिए मसाला बढ़िया से हो चुका है। तो अब हम इसमें ऐड करते हैं पानी। पानी डालने से क्या होता है, इसमें अच्छे से ग्रेवी बनती है और paneer डालने से पहले इस तरह से पानी डालकर हमें अच्छे से इसे कुक कर लेना है, क्योंकि paneer डालने के बाद ये थोड़ी थिक भी हो जाएँगी जब ग्रेवी में इस तरह से उबाल आ जाए ना, यानी जो ग्रेवी है देखिए इस तरह से हो जाना चाहिए, तब हमें इसमें ऐड करना है paneer. तो paneer को मैंने हाथों से इस तरह से क्रम्बल कर लिया है और इसमें मैंने ऐड किया है। ये घर का बनाया हुआ paneer है, आप चाहो तो मार्केट का paneer ले सकते हैं। दो ग्लास दूध से मैंने paneer बनाकर रेडी कर लिया था। तो paneer को हमने मिक्स कर लिया है और जब एक बॉयल आ जाए ना, उस समय हमें गैस बंद कर देना है। इस समय आप चेक कर सकते हैं नमक बराबर है या नहीं। तो नमक मुझे कम लग रहा था, इसलिए मैंने थोड़ा सा नमक इसमें और ऐड किया है। तो इस paneer bhurji के साथ पाव बहुत ही अच्छे जाते हैं। आप पाव, ब्रेड या त्रिकोणी पराठा रहता है ना, वो भी सर्व कर सकते हैं। तो बटर डाला है हमने थोड़ा सा और उसी के साथ हम इसमें पाव थोड़ा सा सेक लेते हैं, जिससे बहुत ही अच्छे इसका टेस्ट आता है। तो इस तरह से सॉफ्ट सॉफ्ट पाव के साथ paneer bhurji बहुत ही अच्छी जाती है। तो इस तरह से हमने पाव बना लिए हैं और जो paneer bhurji बना कर रखी है उसे भी हम सर्व कर लेते हैं। तो देखिए कितना बढ़िया इसका लुक आया है, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। और इसे खाने के बाद आपको होटल की paneer ki sabji खाने की क्रेविंग नहीं होगी, बहुत ही अच्छा इसका स्वाद आ जाता है ना, इसीलिए। और साथ ही मैंने बटर रखा है और इस तरह से पाव सर्व किया है। रेसिपी अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और और भी रेसिपी देखने का मन हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching.